Hello friends and welcome back to my YouTube channel AR educational hub and आज आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ लेकर आई हूँ। वैसे कुछ स्टूडेंट्स होंगे जिन्हें अच्छे मार्क्स आए हैं, जैसे 550 प्लस आ गए हैं या फिर कुछ स्टेट्स में ऐसे भी हुए कि 600 प्लस 620 प्लस स्टूडेंट्स ने मार्क्स लाए हैं, लेकिन एडमिशन नहीं हुई है गवर्नमेंट कॉलेज में। और प्राइवेट में ले नहीं सकते हैं क्योंकि प्राइवेट की फ़ी बहुत ही हाई है, तो ये बहुत सारे बच्चे अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। इसलिए एक बहुत अच्छी आप लोगों के लिए Good News आई है कि जो भी private medical college and deemed universities हैं उनकी फ़ी कम कर दी गई है। और फ़ी जो कम की गई है वो सारे सीटों के लिए कम नहीं की गई है, फिफ्टी परसेंट सीट्स के लिए फ़ी कम हुई है। जैसे अगर किसी कॉलेज में टू हंड्रेड सीट है तो हंड्रेड सीट की जो फ़ी है वो अपने स्टेट के किसी गवर्नमेंट कॉलेज में जितनी फ़ी होंगी उस हंड्रेड सीट के जो स्टूडेंट्स होंगे उन्हें उतने फ़ी में एडमिशन मिलेगा। तो जैसे गवर्नमेंट सी गवर्नमेंट कॉलेज में, मेडिकल कॉलेज में फ़ी अप्रॉक्स रहती है फिफ्टी टू थर्टी थाउजेंड या फिफ्टी थाउजेंड पर ईयर ऐसे कुछ होते हैं। और प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में होती है टेन लाख, टेन लाख तो मिनिमम है, ऐसे twelve lakh thirteen lakhs per year ऐसे फ़ी होते हैं। पर ये जो हंड्रेड सीट है, मतलब जो फिफ्टी परसेंट सीट जिसके लिए जो फ़ी कम किया गया सारे कॉलेज में, उस सीट पे सारे स्टूडेंट्स को एडमिशन नहीं मिलेंगे। इसकी जो एडमिशन होगी वो मेरिट लिस्ट के बेसिस पे होगी। मतलब जिस स्टूडेंट का मार्क्स ज़्यादा अच्छा है वो अगर एडमिशन लेना चाहें तो वो ले सकते हैं। ऐसा नहीं कि जिनका बहुत कम मार्क्स है और वो लोग उस फिफ्टी परसेंट सीट में एडमिशन लेना चाह रहे हैं, तो ऐसा नहीं होगा। और ये जो न्यूज़ आई है इससे थर्टी थर्टी थाउजेंड स्टूडेंट्स को बेनिफिट होने वाले हैं। तो आप लोगों को और भी अच्छे से न्यूज़ चाहिए कि हाँ मतलब ये न्यूज़ गलत लग रही है, तो आप लोग यहाँ हमारे स्क्रीन पे न्यूज़पेपर कटिंग लगी हुई है, आप लोग उससे मतलब पढ़ सकते हो, उससे आप लोग पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो कि क्या होने वाला है, कैसे कैसे फ़ी कम हुई है, किस लोगों के लिए ये बेनिफिशियल है। मतलब सारे स्टूडेंट्स, ऐसे भी कुछ स्टूडेंट्स होते हैं ना कि अगर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए बात करें तो कुछ स्टूडेंट्स हैं जिनकी टू हंड्रेड थ्री हंड्रेड मार्क्स आई हैं, बेसिकली कम मार्क्स वाले ही प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेते हैं। तो अगर ऐसे स्टूडेंट्स जाएंगे कि हमें भी फिफ्टी परसेंट जिनका फ़ी कम किया गया है उसमें एडमिशन लेना, तो उन्हें एडमिशन नहीं मिलेगा। ऐसे कुछ स्टूडेंट्स होंगे जो कि ला अभी मार्क्स लाए होंगे five sixty plus, five seventy plus, जैसे झारखंड में लाए होंगे कुछ लोग, बिहार में तो सिक्स ट्वेंटी वाले को भी एडमिशन नहीं मिल पाई है गवर्नमेंट कॉलेज में। तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है, क्योंकि उन लोगों के लिए बस कुछ मार्क्स से सीट छूट जाती है। तो अगर ऐसे सीट बढ़ गई हैं तो फिर उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है, वो लोग एडमिशन ले सकते हैं और प्राइवेट कॉलेज है लेकिन वो लोग अपनी पढ़ाई कर सकते हैं गवर्नमेंट कॉलेज के फ़ी के अकॉर्डिंग। पर बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज ऐसे होते हैं कि वो लोग कम फ़ी होने के बाद भी एडमिशन लेने के बाद वो लोग अपना फ़ी बढ़ा देते हैं, क्योंकि ये प्राइवेट कॉलेज और ये लोग अपनी मनमानी करते हैं। तो अगर ऐसा होता है तो इस पर आप लोग कंप्लेन भी कर सकते हो। तो आप लोग प्लीज़ ये जो न्यूज़पेपर कटिंग है इसे पूरा आप लोग पढ़ करके अच्छे से इन्फॉर्मेशन ले लो। I hope कि आप लोगों के लिए वीडियो यूज़फुल हुआ हो।